नमस्कार, मैं हिमांशु कुमार, आप देख रहे हैं Bharat Live. Bihar सरकार में मंत्री बनने के बाद पूरे परिवार की बल्ले बल्ले हो जाती है। कुछ दिनों पहले पशु एवं मत्स्य मंत्री मुकेश सहनी के भाई संतोष सहनी कैसे एक मंत्री की भूमिका में सरकारी कार्यक्रम में पहुंच जाते हैं, बाकायदा सरकारी गाड़ी का प्रयोग करते हुए पूरे सरकारी प्रोटोकॉल के तहत, जिसके बाद पूरा हंगामा मचता है। हालांकि मुकेश सहनी शुरुआत में कहते हैं कि इसमें कितना दम देखेंगे हम, लेकिन अंत में वो कुछ इस तरह घिर जाते हैं कि उन्हें माफ़ी मांगनी पड़ती है। और अब एक ही ऐसा मामला फिर से आ रहा है, नीतीश सरकार के मंत्री, पीएचडी मंत्री राम, रामप्रीत पासवान के बेटे दीपक कल्याण उर्फ छोटू एक ऐसे ही मामले में फंसते नजर आ रहे हैं। बाकायदा सोशल मीडिया पर एक तस्वीर वायरल हो रही है जिसमें वो विभागीय अधिकारियों के साथ नल जल योजना की जांच करते हुए पाए जा रहे हैं। इस तस्वीर के वायरल होने के बाद पीएचडी मंत्री राम पासवान ने कहा कि इसमें कोई बड़ी बात नहीं, इसको जानबूझ के तवज्जो दिया जा रहा है, जानबूझकर बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। मैं खुद भी वहां मौजूद था और चूंकि मेरा ड्राइवर बीमार था इसलिए मैं अपने बेटे को साथ लेकर गया। हालांकि जिस तरीके से दीपक कल्याण उर्फ छोटू, उनका बेटा, विभागीय अधिकारियों से जांच करता हुआ पाया जा रहा है, तो उसमें मंत्री का कहना है कि दो दिन पहले वो बीजेपी विधायक के यहाँ जो है श्राद्ध क्रम, पिता के श्राद्ध क्रम में पहुंचते हैं। उसके बाद पूर्णिया के रुपौली जिले में नल जल योजना की जांच करने पहुंचते हैं, फिर वो चले आते हैं, लेकिन उसका बेटा वहां मौजूद होता है। लेकिन कार्यपालक अभियंता का कहना है कि बाकायदा रामप्रीत पासवान के बेटे छोटू ने विभागीय अधिकारियों के साथ नल जल योजना की गुणवत्ता की जांच की और इस के बाद अब मामला जो है तुल पकड़ता जा रहा है और आज हो सकता है कि सदन के अंदर ये मामला उठे और नीतीश सरकार की फजीहत आज जो है हो सकती है, उन्हें किरकिरा किरकिरी झेलना पड़ सकता है, फजीहत का सामना करना पड़ सकता है, ठीक वैसे ही जैसे मुकेश सहनी के मामले में हुआ था। तो क्या फिर से रामप्रीत पासवान माफ़ी मांगकर छूट जाएंगे या फिर कोई कार्रवाई होगी? आखिर Bihar में ऐसा क्या है कि जब मंत्री बन जाते हैं तो उनके परिवार वाले लोग खुद को मंत्री समझने लगते हैं। अगर उनका ड्राइवर बीमार था, उनके बेटे साथ में गए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप किसी विभागीय अधिकारी के साथ मिलकर नल जल योजना की गुणवत्ता की जांच कैसे कर सकते हैं? एक मंत्री का प्रोटोकॉल होता है, लेकिन एक उसका पुत्र मंत्री का प्रोटोकॉल का फायदा कैसे उठा सकता है? ये गंभीर मसला है। और फिर से नीतीश कुमार की किरकिरी होने लगभग है आज सदन में। विश्वास रखिए कि इस मामले को लेकर हंगामा मचना तय है। आप देखते रहें Bharat Live, हम आपको पल पल की खबरों से लगातार अपडेट करते रहेंगे।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।